आज के वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगी सर Arthur Conan Doyle द्वारा लिखी कहानी आ scandal in Bohemia. तो शुरू करते हैं इस कहानी की समरी हिंदी में मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। एरिनी एडलर। एरिनी एडलर एक बेहद खूबसूरत और चालाक महिला जिसने sherlock holmes को भी मात दे दी थी। ये एक ऐसी औरत थी जिसके बारे में sherlock holmes हमेशा सोचते रहेंगे और उनकी तस्वीर भी उन्होंने अपने साथ हमेशा रखी रही। उसे एरिनी एडलर से प्यार तो नहीं था क्योंकि वह किसी भी औरत से प्यार नहीं करता था, लेकिन पहली बार उसे अपने खुद से चालाक महिला से सामना हुआ था। कहानी है जब sherlock holmes को एक अनजान चिट्ठी मिलती है। उस चिट्ठी पे ना डेट था ना एड्रेस। उस चिट्ठी पे लिखा था कि अगले दिन एक आदमी रात के पौने आठ बजे आपसे मिलने आएगा। उसने नकाब पहना होगा और आप उसकी पहचान करने की कोशिश ना करें। sherlock holmes बड़े गौर से उस चिट्ठी को पढ़ते हैं। तभी वॉटसन भी वहाँ आ जाते हैं। sherlock holmes वॉटसन से कहते हैं कि जिस कागज़ पे यह चिट्ठी लिखी गई है वो बहुत ही कीमती कागज़ है। वह रोशनी में उस कागज़ को देखते हैं जिसमें कोई वाटर मार्क बना होता है। शर्लॉक वॉटसन को बताते हैं कि ज़रूर यह कागज़ Bohemia से आया है और उनका शक बिल्कुल सही होता है। अगले दिन उनसे मिलने एक आदमी आता है। उसने नकाब पहना हुआ था। वह बताता है कि उसका नाम वॉन क्रैम है और वो एक काउंट है। वो Bohemia से आया है। वह बताता है कि Bohemia के जो राजा हैं विलहेल्म वॉन ऑमस्टीन, उन्हें इरीन एडलर नाम की एक औरत से प्यार हो गया था। इस पर शर्लॉक बोलते हैं, ओहो इरीन एडलर, जिनका जन्म 1850 में हुआ था, एक बेहतरीन सिंगर और बेहद खूबसूरत महिला हैं। आपके राजा को उनसे प्यार हो गया, लेकिन उन्होंने शादी नहीं की, प्रेम में उन्हें छोड़ दिया। अब आपके राजा को डर है कि कहीं वो ये बात सबसे बता ना दें। ये सुन के वह आदमी बिल्कुल चौंक जाता है। तभी शर्लॉक बहुत तेज़ी से उठते हैं और उस आदमी का नकाब हटा देते हैं। वो आदमी कहता है, इस नकाब से कोई फ़ायदा भी नहीं, आप तो सब कुछ जानते हैं। मैं ही वह राजा हूँ, विलहेल्म वॉन ऑमस्टीन। मैं एक ज़माने में इरीनी एडलर से प्रेम करता था। हमारी कुछ तस्वीरें भी साथ में हैं और मैंने उसे कई प्रेम पत्र भी लिखे थे, लेकिन मुझे एरिनी एडलर बाद में बहुत लालची महिला लगने लगी। वो सिर्फ मुझसे इसलिए जुड़ना चाहती थी क्योंकि मैं एक राजा था। वह मेरे राजसी खानदान से ताल्लुक़ रखना चाहती थी। फिर मैंने उससे किनारा कर लिया।
अब मेरी शादी इन स्कैंडिनेविया के राजा की बेटी से तय हुई है। मैं नहीं चाहता कि मेरी होने वाली पत्नी को एरिनी एडलर के बारे में कुछ भी पता चले, लेकिन मुझे शक है कि एरिनी एडलर मुझे इतनी आसानी से नहीं छोड़ेगी। वह वह चिट्ठियाँ और वह तस्वीरें ज़रूर मेरे होने वाली पत्नी के पते पर भेज देगी और वो लोग मेरी शादी उससे नहीं होने देंगे। मेरी होने वाली पत्नी एक राजकुमारी है, वो यह कभी भी बर्दाश्त नहीं करेगी कि एक सिंगर से मेरा नाता रह चुका हो। इस पर शर्लॉक उस राजा से पूछते हैं कि वो उनके लिए क्या कर सकता है। तो राजा उस शर्लॉक को बताता है कि वो चाहता है कि वो सारी तस्वीरें और वो चिट्ठियाँ वो एरिनी एडलर के पास से लाके उसे दे दे। इस पर शर्लॉक उससे कहते हैं कि ये काम तो वो खुद भी कर सकते थे, वो आखिर एक राजा हैं, उनके पास तो कई ऐसे लोग होंगे जो इस काम में माहिर होंगे। तो वो राजा शर्लॉक को बताता है कि पांच बार उसने ऐसी कोशिश की है। उसके आदमियों ने एरिनी एडलर के घर की पूरी तलाशी ली, लेकिन उन्हें कुछ भी हाथ नहीं लगा। वह बहुत चालाक महिला है, उसने ना जाने वो तस्वीरें कहाँ छुपा के रखी हैं। वह शर्लॉक के सामने एक पैसे से भरा बैग रखते हैं। वह उससे कहते हैं कि ये एक हज़ार पाउंड है, अगर उन्हें और पैसे चाहिए तो वो और दे देंगे, लेकिन क्योंकि सिर्फ दो ही दिन के बाद उनकी शादी है, इसलिए वो चाहते हैं कि शर्लॉक जल्द से जल्द वो चिट्ठी और वो तस्वीरें उन्हें वापस ला कर दे दें। शर्लॉक उनसे एरिनी एडलर का पता पूछते हैं। वो एक लॉज में ठहरी हुई थी। फिर शर्लॉक ये काम पूरा करने का वादा लेते हैं और वो किंग वापस लौट जाता है। वॉटसन और शर्लॉक मिलकर एक प्लान बनाते हैं। शर्लॉक वॉटसन से कहते हैं कि उन्हें वॉटसन की मदद चाहिए होगी। जब वो उस लॉज में जाएंगे तो वॉटसन बाहर उनके लिए उनका इंतज़ार करेगा। शर्लॉक जब उसे इशारा करेंगे तब उसे एक धुआं करने वाला बम उस लॉज के अंदर फेंकना होगा। उससे किसी को हानि नहीं होगी, सिर्फ हर तरफ धुआं फैल जाएगा। और फिर वह चौराहे पे जाके शर्लॉक का इंतज़ार करेगा। शर्लॉक थोड़ी देर में वहाँ पहुँच जाएंगे और वो दोनों एक कैब में बैठ के वापस आ जाएंगे। वॉटसन इस चीज़ के लिए तैयार हो जाता है, इसमें उसे कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करनी थी। अगले दिन वॉटसन सुबह देखता है कि शर्लॉक फटे पुराने कपड़े और गंदे से मिट्टी लगे बाल लिए कहीं से चले आ रहे हैं। इस पे वॉटसन चौंक जाता है। शर्लॉक उसे बताते हैं कि वह एरिनी एडलर के लॉज के पास गया था और वहाँ के नौकरों से उसने दोस्ती कर ली। उसे एरिनी एडलर के बारे में काफ़ी कुछ मालूम पड़ा, लेकिन वो तस्वीरें वो कहाँ रखती है नौकरों को भी नहीं मालूम था। अगली सुबह शर्लॉक फिर से भेष बदल के एरिनी एडलर के पते के आसपास टहलने लगते हैं। वो देखते हैं कि गॉडफ्रे नॉर्टन नाम का एक आदमी उनसे मिलने आता था, जो कि एक लॉयर था या नौकरों ने उन्हें बताया था। वो आदमी उस दिन भी एरिनी एडलर से मिलने आया था। कुछ देर के बाद बहुत बहुत तेज़ी से लॉज के बाहर निकलता है, एक कैब रोकता है और कहता है, जल्दी से उन्हें चर्च ले चलें। थोड़ी देर के बाद एरिनी एडलर भी उस लॉज से निकलती हैं, वो भी एक कैब रोकती हैं और उससे कहती हैं कि उन्हें जल्दी से चर्च की तरफ ले चले। शर्लॉक भी एक कैब लेके उसी चर्च पर पहुंच जाता है जहां ये दोनों पहुंचे होते हैं। चर्च में एरिनी एडलर और उनका बॉयफ्रेंड गॉडफ्रे नॉर्टन दोनों शादी कर रहे थे। वो शर्लॉक को देख के बहुत खुश हो जाता है। गॉडफ्रे नॉर्टन शर्लॉक से कहता है, जल्दी से आ जाइए, आप ही का इंतज़ार था। शर्लॉक को समझ नहीं पाते। शर्लॉक उन दोनों की शादी में गवाह बन जाते हैं और वो दोनों हैप्पीली मैरिड होके वापस उस लॉज की तरफ चल पड़ते हैं। शाम हो जाती है, वो वक्त आ जाता है जब इन लोग को अपने प्लान का एग्जीक्यूशन करना है। शर्लॉक ने अपना पूरा भेष बदल रखा है जिससे एरिनी एडलर उन्हें पहचान ना सकें। उसने फ्रेंच कट दाढ़ी बना रखी है और एक बड़ा सा चोंगा पहन रखा है, बिल्कुल जैसे प्रीस्ट पहनते हैं। वह एरिनी एडलर के घर की तरफ चल देता है। उसने उसी तरह प्रीस्ट का चोंगा पहना था जिस प्रीस्ट ने एरिनी एडलर की शादी कराई थी उसी दिन सुबह में। उसने कुछ लोगों को पहले से ही पैसे दे दिए थे। जैसे ही वह उसके लॉज के बाहर पहुंचता है, वो जो भाड़े के आदमी थे वो इस पर अटैक कर देते हैं और कुछ नकली खून की बूंदें भी sherlock holmes पे लगा दी जाती हैं और शर्लॉक ऐसा गिरने की एक्टिंग करते हैं, लगता है कि वो मर गए। वहाँ बहुत हंगामा मच जाता है और वो लोग उन्हें लॉज के अंदर लेके जाते हैं। एरिनी एडलर उन्हें देख के बहुत परेशान हो जाती हैं। वो समझ जाती हैं कि ये तो शायद वही प्रीस्ट हैं जिन्होंने उसकी शादी कराई थी। sherlock holmes उसके लॉज में, उसके कमरे में लेटे हुए हैं। तभी वॉटसन बाहर से झांकता है। शर्लॉक अपना एक हाथ उठा के वॉटसन को इशारा करते हैं और वॉटसन कमरे के अंदर वह धुएं वाला बम फेंक देता है। थोड़ी देर में अफरा तफरी मच जाती है। वॉटसन वहां से सीधे चौराहे जाता है और चौराहे पे थोड़ी देर बाद शर्लॉक उन्हें मिलते हैं। ये दोनों कैब लेकर अपने घर पे उतरते हैं। तभी पीछे से एक नौजवान उन्हें गुड नाइट शर्लॉक बोलता है। शर्लॉक उसे कहते हैं गुड नाइट। फिर वो सोचते हैं कि इतनी रात में उन्हें किसने गुड नाइट विश की। वो जब पलट के देखते हैं तो वहाँ कोई नहीं था। शर्लॉक इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते और अंदर आ जाते हैं। वो वॉटसन को बताते हैं कि जब धुएं वाला बम उसने अंदर फेंका तो एरिनी एडलर बहुत परेशान हो गई। अब परेशानी की हालत में कोई आदमी क्या करता है, सबसे पहले अपनी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ निकाल के बाहर भागने की कोशिश करता है। मैंने देख लिया है कि वह चिट्ठी और वो फोटोग्राफ्स उसने कहाँ रखी है। वो एक अलमारी है छिपी हुई उसके कमरे में। वह उसे निकालने ही वाली थी, लेकिन मैंने समझ लिया कि अगर वह चिट्ठी और फोटोग्राफ्स वह निकाल लेगी तो दोबारा वह उसे कहाँ छुपा देगी मैं जान नहीं पाऊँगा। इसलिए मैंने उसे रोक दिया और कहा कि किसी ने मजाक मजाक में धुएं का बम अंदर फेंक दिया है, इसमें कोई हानिकारक चीज़ नहीं। तो वह बहुत आश्चर्यचकित रूप से मुझे देखने लगी थी। फिर मैं लौट आया। अब कल सुबह मुझे पता है एरीनी एडलर वॉक पे जाती है, तब मैं और तुम भेस बदल के उसे कमरे में घुसेंगे और उस गुप्त अलमारी से वह फोटोग्राफ्स चुरा लाएंगे। इससे हमारा काम आसानी से हो जाएगा और राजा की शादी के पहले हम उन्हें वह फोटोग्राफ सौंप देंगे। अगले दिन वॉटसन और शर्लॉक सुबह सुबह उस लॉज पे पहुंच जाते हैं। शर्लॉक और वॉटसन दोनों ने अपने भेष बदले हुए थे, लेकिन उनके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहता जब लॉज के नौकर उन्हें बताते हैं कि एरीनी एडलर अपने पति गॉडफ्रे नॉर्टन के साथ सुबह ही सुबह वह लॉज छोड़ के हमेशा के लिए इंग्लैंड चली गई हैं और वह लौट के अब कभी नहीं आएंगी। वो उनके लिए एक चिट्ठी और एक तस्वीर भी छोड़ गई हैं। शर्लॉक वह चिट्ठी और वह तस्वीर लेके अपने घर लौट आते हैं, जहां राजा उनका पहले से इंतज़ार कर रहा था। वह उन्हें देख के बड़ा खुश हो जाता है कि आखिर शर्लॉक वो चिट्ठियाँ और वह तस्वीरें एरीनी एडलर से लेकर उनके पास आ ही गए। लेकिन शर्लॉक जब यह चिट्ठी पढ़ना शुरू करता है तब राजा वह चिट्ठी सुनता ही रह जाता है। उसमें एरीनी एडलर ने लिखा था कि उसे पहले ही शक था कि वह sherlock holmes हैं जो हर पल उसका पीछा कर रहे हैं, भेष बदल के नौकरों से बात कर रहे हैं और उसने ही तो उनके लिए शादी में गवाही दी थी। वो जानती थी कि राजा ने sherlock holmes को हायर किया है उससे चिट्ठी और तस्वीरें वापस पाने के लिए। ये बात सच है कि एक समय में वह राजा से बहुत प्रेम करती थी, लेकिन राजा की कुछ ऐसी बातें थीं जो उसे बिल्कुल पसंद नहीं आई। अब वह अपनी मर्ज़ी से गॉडफ्रे नॉर्टन से शादी कर रही है और वह एक दूसरे से बेहद प्यार करते हैं। वो हमेशा एक दूसरे के साथ खुश रहेंगे। राजा उसकी तरफ से निश्चिंत हो जाए। वह वो तस्वीरें और वह चिट्ठियाँ कभी किसी को नहीं दिखाएगी और उसकी तरफ से राजा को कभी कोई खतरा नहीं है। साथ में चिट्ठी के एरीनी एडलर ने अपनी एक खूबसूरत सी तस्वीर भी रख रखी थी। राजा जब वो चिट्ठी को सुनता है तो वो कहता है कि क्या बेहतरीन औरत है एरीनी एडलर। वो बिल्कुल भी लालची नहीं, वह उसकी ज़िंदगी बर्बाद करना नहीं चाहती थी। उसने क्यों एरीनी एडलर को छोड़ दिया? उसे आज बहुत अफसोस हो रहा है इस बात पे। उसने एरीनी को हमेशा ही गलत समझा। तो sherlock holmes वह तस्वीर राजा को देने लगते हैं तो राजा शर्लॉक से कहता है कि नहीं, अगर वो चाहें तो वह तस्वीर खुद रख सकते हैं। शर्लॉक को पहली बार एक ऐसी औरत मिली थी जो उससे एक हाथ आगे थी, जिसने उसकी सारी चालें पहले ही भांप ली और उसके प्लान को विफल कर दिया।
शर्लॉक हमेशा एरिनी एडलर की वह तस्वीर अपने पास संभाल के रखते हैं। अगर एरिनी एडलर वो फोटोग्राफ्स और वो चिट्ठियाँ स्कैंडिनेविया की राजकुमारी को दे दी होती तो Bohemia में एक बड़ा scandal खड़ा हो जाता उस राजा के खिलाफ, उसके झूठे प्यार के खिलाफ। ये कहानी यहीं ख़त्म हो जाती है। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। कहानी अच्छी लगी हो तो hit a like button and thanks for listening. Bye.